दोस्तों, एक प्रेम पत्र मार्केट के अंदर सर्कुलेट हो रहा है और वो प्रेम पत्र जिसको मिल रहा है वो उसको ये समझ रहा है कि वाकई में प्रेमिका ने मेरे लिए भेजा है, लेकिन क्या पता कि वो जो प्रेमिका है वो फ्रॉड है। हाल ही के अंदर Ministry Of Home Affairs ने एक सर्कुलेशन जो है सर्कुलेट वो जारी किया है, एक नोटिस जो है वो सर्कुलेट किया है, जिसमें कहा है कि एक पॉर्न लेटर सर्कुलेट हो रहा है मार्केट के अंदर, अगर वो आपको मिले तो फिर आपको डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन वो पॉर्न लेटर है कैसा, कैसा दिखता है, उसके बारे में अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा और वो लेटर आप लोगों को दिखाऊंगा। अगर आप लोगों को मिलता है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सतर्क रहना है, सावधान रहना है, अवेयर रहना है। तो Ministry Of Home Affairs जो है उन्होंने वार्न किया है कि अगर पॉर्न लेटर किसी को मिल रहा है तो वो इसे घबराए ना, क्योंकि अभी ये काफी वायरल चल रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, फेसबुक, इंस्टाग्राम के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर आपको ये लेटर जो है वो भेजा जा रहा है, जिससे आपको डराने की कोशिश की जा रही है। तो अब आपको इससे डरने की जरूरत नहीं है। मैं इस लेक्चर के अंदर यह बताऊंगा कि आखिरकार अगर आपके पास में ये लेटर पहुंचता है तो आप इससे कैसे निपट सकते हैं, कैसे इसको सॉल्व आउट कर सकते हैं इस प्रॉब्लम को, और साथ में क्या वाकई में चाइल्ड पोर्नोग्राफी एक ऑफेंस है। अगर आपके फोन के अंदर पोर्नोग्राफिक कंटेंट है तो क्या वो एक ऑफेंस के तहत काउंट होगा या नहीं होगा, इसके बारे में हम लोग जिक्र करेंगे। उससे पहले पोर्नोग्राफी से आप लोग निजात कैसे पाएं, सेकंड एडिशन हमने लॉन्च कर दिया है। हंड्रेड डेज का हार्ड चैलेंज, जबरदस्त मेहनत लगने वाली है। सौ दिनों तक लगातार सेशंस देना, लाइव सेशंस देना और आपको हर सेशन के अंदर एक जबरदस्त टेक्निक बताना। ये मान के चलिएगा कि पूरे भारत के अंदर, इंडिया के अंदर किसी ने ये चैलेंज नहीं चलाया होगा और ऐसा इनिशिएटिव Study Glows ने लिया है। इससे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने सक्सेस को हासिल किया है। पहले भी हम लोगों ने कई रिजल्ट जो है वो आप लोग को बनाकर दिए हैं, कम्युनिटी के ऊपर शेयर किया है कि देखिए इनका रिजल्ट किस तरीके से बनाया है। खुद ने उन्होंने कहा है कि सर पोर्नोग्राफी का कोर्स लेने के बाद में हमारी ये एडिक्शन छूट गया है और हमारा पढ़ाई के अंदर ध्यान लगने लगा है, हम लोग बिजनेस में अच्छा कर, करने लगे हैं। इसलिए हमने इसका सेकंड एडिशन लॉन्च किया है जो कि हंड्रेड डेज का रहने वाला है। तीन लेवल इसमें रहेंगे। छह सितंबर से हमारी ये क्लासेस शुरू होने जा रही है। उससे पहले आप हमारे इस कोर्स के साथ में जरूर जुड़िएगा। चैलेंज कूपन कोड आप लोगों को यूज करना है और इसका आप लोग लाभ उठा सकते हैं। कॉम्बो भी जो है हमने क्रिएट कर दिया है। टेन थाउजेंड एमसीक्यू का बैच है जीके जीएस के लिए, आप लोग इसे जरूर जुड़िए। और इससे पहले हमने सेवेंटी फाइव डेज का हार्ड चैलेंज चलाया था। यह है वो प्रेम पत्र। प्रेम पत्र में क्या लिखा हुआ है मैं आप लोग को बताता हूं। इसमें यह लिखा हुआ है कि the criminal code of India section 14 the POCSO act 2012, 2012 के अंदर पॉक्सो एक्ट आया था, उसके section 292, section 67A and section 67B, इसके तहत जो कि इंफॉर्मेशन एक्ट 2000 के अंदर काउंट होते हैं। अगर आपके फोन के अंदर आपने कभी भी जो है वो पोर्नोग्राफी को एक्सेस किया है, खासतौर पर चाइल्ड पोर्नोग्राफी को एक्सेस किया है, तो वो एक क्रिमिनल ऑफेंस है। ऐसा इसके अंदर लिखा हुआ है, वो बता रहा हूं मैं आप लोगों को। और इसमें लिखा हुआ है कि आप इसके लिए रेस्पॉन्सिबल हैं और 24 आवर्स के अंदर अगर आप इसके बारे में कोई भी कार्रवाई नहीं करते हैं तो आपको जेल के अंदर डाल दिया जाएगा। ऐसा इसके अंदर डराने जैसी चीजें लिखी हुई हैं। और खास बात है कि यहां पर कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, जैसे एक वर्ड लिखा हुआ है child pornography, paedophilia, cyber pornography, exhibit, grooming, ऐसे शब्द लिखे हुए हैं। अगर इनसे रिलेटेड कोई भी कंटेंट आपके मोबाइल फोन के अंदर है तो वो एक क्रिमिनल ऑफेंस है। ऐसे देखिए यहां पर कितनी बारीकी से काम किया गया है। मैं तो ये ये आप लोगों को कहना चाहूंगा, ये जिस भी फ्रॉड ने इसको लिखा है वो बहुत पढ़ा लिखा इंसान है, टेक्निकली काफी साउंड है, उसके पास में काफी नॉलेज है, और वो नॉलेजेबल बंदा जो है अपनी नॉलेज का यूज कहां पर कर रहा है, फ्रॉड करने के अंदर। सील देखिए, सिग्नेचर देखिए, यहां पर आप लोग देखेंगे कि ये जो सिग्नेचर है वो basically Tapan Deka, director of intelligence bureau IB की यहां पर सील लगी हुई है और उसके साथ में साइन भी किए हुए हैं। फिर लिखा हुआ है secretary Indian cyber crime coordination centre और सील किए हुए, सिग्नेचर किए हुए हैं। इस तरीके से फ्रॉड जो है, अब होता क्या है कि आपको इसका मेल आता है, सोशल मीडिया के ऊपर आपको मैसेज किया जाता है, व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज आता है, आप घबरा जाते हैं। रिसेंटली मेरे एक फ्रेंड के साथ में एक घटना घटी। क्या हुआ, व्हाट्सएप वीडियो कॉल आया और वहां पर आपत्तिजनक एक महिला जो है वो सामने खड़ी थी और फिर उसको मजबूर किया कि तुम भी ऐसा एक वीडियो बनाओ। उसने बनाया नहीं, लेकिन कहा कि अब मेरे अकाउंट के अंदर नौ हजार रुपए जो है वो सेंड करो, नौ हजार रुपए सेंड करो, नहीं तो इस वीडियो को हम लोग यूट्यूब के ऊपर अपलोड कर देंगे। ऐसे कई सारे फ्रॉड चल रहे हैं और एक फ्रॉड ये अब सामने निकल कर आया है। तो Ministry Of Home Affairs ने कहा है कि ये एक लेटर सर्कुलेट हो रहा है, इससे घबराने की जरूरत नहीं है, इसको आपको नेग्लेक्ट करना है। Indian cyber crime coordination centre ने कथित तौर पर एक लेटर जारी किया है, इसके जरिए रिसीवर पर कई आरोप लगाए जाते हैं और फिर उसे जवाब मंगाया जाता है। मतलब जो जिसके मोबाइल फोन के अंदर चाइल्ड पोर्नोग्राफी आप देख रहे हैं कि नहीं देख रहे, फिर भी आपके पास में लेटर आएगा, आपके ऊपर आरोप लगते हैं कि आप, आ, आप इसका जवाब दीजिए। यह लेटर फेक है और केंद्र सरकार की ओर से इस तरह का कोई लेटर जारी नहीं किया गया है। यह लेटर दो लेटर हेड से जारी किया गया है, एक लेटर हेड पर गृह मंत्रालय होम मिनिस्ट्री और दूसरे पर भारतीय पुलिस सेवा के additional director general of police के नाम से इसको लिखा जाता है। इसके साथ में ही लेटर के साथ भेजे जा रहे ईमेल में hacker ADG Sandeep Khirwar, ADG headquarter और cyber crime and economic offence department की ओर से यूजर के इंटरनेट प्रोटोकॉल की जांच का हवाला देता है कि हमने प्रोटोकॉल, भाई बेसिकली क्या होता है कि जहां से आप लोग इंटरनेट यूज कर रहे हैं उसका एक प्रोटोकॉल आईडी होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी एड्रेस हम लोग उसको कहते हैं। तो ये कहते हैं कि हमने आपका आईपी एड्रेस ट्रेस कर लिया है, आप कहां पर हैं, आपकी पहचान हमने कर ली है, डराने की कोशिश करते हैं। मेल में कहा जाता है कि एनालिसिस में पाया गया है कि आप गुप्त तरीके से ऑफिस या घर पर बैठकर जुवेनाइल पोर्नोग्राफी वेबसाइट देख रहे हैं। आप घर पर या फिर ऑफिस में बैठकर जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी है उसको देख रहे हैं, इसीलिए आप इस ऑफेंस के अंदर फंस चुके हैं। ऐसा लेटर के अंदर लिखा रहता है और आपको डराने की कोशिश की जाती है, लेकिन डरने की आवश्यकता नहीं है।
लेकिन क्या वाकई में is child pornography on phone is crime? क्या वाकई में अगर आपके फोन के अंदर चाइल्ड पोर्नोग्राफी है तो क्या वो ऑफेंस है? यहां पर हम लोग केरल जो हाईकोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है उसके जजमेंट की तरफ हम लोग जाएंगे। तो ये कहा गया है कि child pornography material on the phone is not an offence under the POCSO और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट। अगर आपके फोन के अंदर चाइल्ड पोर्नोग्राफी है तो वो कोई अपराध नहीं है, अपराध नहीं है क्योंकि वो आपकी एक व्यक्तिगत जानकारी है, आप अपने पर्सनल लेवल पर उस चीज को एक्सेस कर रहे हैं। जून के अंदर Kerala high court has discharge 27 year old Sabin Thomas. जून में क्या हुआ था, केरल हाईकोर्ट ने डिस्चार्ज किया था, रिलीज किया था 27 साल के सेबिन थॉमस को, जिनके फोन के अंदर डाउनलोड किए हुए थे, स्टोर किए हुए थे चाइल्ड पोर्नोग्राफी मटेरियल, उनके फोन के अंदर स्टोर थे। लेकिन फिर ये कहा कि ये जो है वो किसके अंतर्गत नहीं आता है, is not an offence under either the protection of child, यानी कि पॉक्सो के अंतर्गत नहीं आता है। साफ जो है वो सुप्रीम कोर्ट और केरल हाई कोर्ट ने ये जजमेंट दे दिया था। ठीक है, तो आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन एक सलाह आप लोगों के लिए भी है, पोर्नोग्राफी देखना छोड़ दीजिए, ये वाकई में आपकी जिंदगी तबाह कर देगा। ऑफेंस है कि नहीं है ये एक अलग मैटर है कि आपको नहीं देखनी है पोर्नोग्राफी, ये आपके सबकॉन्शियस माइंड की धज्जियां उड़ा देगा, आपकी लाइफ जो है वो खराब कर देगा। इसीलिए आप इस पोर्नोग्राफी से बाहर निकल जाइए। ठीक है, तो रिसेंटली जो है वो ये सर्कुलेट हो रहा है लेटर और इससे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। क्या कीजिए, अगर आप मान लीजिए आपके पास में लेटर आता भी है तो सबसे पहले इग्नोर कीजिए, आप उसको, उस पर ध्यान मत दीजिए। ध्यान नहीं देंगे तो लेटर उसका कोई भी वो जवाब कुछ भी नहीं मांगेगा। दूसरा, अगर वो फिर भी परेशान कर रहा है तो आप इसकी रिपोर्ट जो है वो साइबर क्राइम जो होता है वहां पर आप ऑनलाइन दर्ज कीजिए या नजदीकी जो पुलिस स्टेशन है वहां पर जाकर इसको बता दीजिए। घबराने की आवश्यकता नहीं है, है ना, आप इजीली इजी वे के अंदर चले जाइए। मैंने भी एक बार साइबर क्राइम जो ऑनलाइन वेबसाइट है वहां पर एक कंप्लेंट दर्ज करवाई थी और वो प्रोसेस में भी हुई है। हाँ, वो पकड़ नहीं आया है, वो इंसान पकड़ में नहीं आया है, लेकिन मैंने कंप्लेंट दर्ज कराई और पुलिस वाले जो है उसकी क्रॉस वेरिफिकेशन कर रहे थे, लेकिन काम होता है। ठीक है, चलिए, आप लोगों को पोर्नोग्राफी से निजात दिलाने के लिए इस बार हमने 100 डेज का चैलेंज लिया है। आपको लगता है कि आप लोग एडिक्शन में नहीं है, है ना, लगता है ना, लेकिन आप उसको 4-5 दिन छोड़ के देखिए, सप्ताह भर छोड़ के देखिए, आपके अंदर अर्ज आना शुरू हो जाती है, उसी को एडिक्शन कहते हैं। इस बार हमने 100 डेज का चैलेंज लिया है कि आप इसे कैसे बाहर निकले, और इस बार 3 लेवल के अंदर ये चैलेंज हम लोग कंप्लीट करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इस बार हम लोग स्पेशल प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशंस रखने वाले हैं। 100 एडवांस लेवल टेक्निक्स आपको बताने वाले हैं। तो 75 टेक्निक्स पहले वाली थी, 100 टेक्निक्स ये हैं। इसके लिए हमने कॉम्बो कोर्स भी लॉन्च कर दिया है, आप लोग उसके साथ में जरूर जुड़िएगा। 6 सितंबर से, 6 सितंबर से हमारी क्लासेस शुरू हो रही हैं, टेक्निक्स हम, हम लोग बताएंगे इसके अंदर। और उससे पहले अगर आप लोग कोर्स के साथ में जुड़ते हैं तो चैलेंज कूपन कोड यूज करना है, आपको फ्लैट 50% और एक्स्ट्रा 30% डिस्काउंट जो है वो अवेलेबल हो जाएगा। एसएससी का बैच चल रहा है वन डे एग्जाम्स के लिए, सब्जेक्ट्स हम लोग कर रहे हैं जीके जीएस का। आप डेली लाइव क्लास हो रही है 4 पीएम पर, इसके साथ में जरूर जुड़िएगा। 75 डेज का इससे पहले चैलेंज था। चलिए मिलते हैं आप लोगों आप लोगों से अगले सेशन के अंदर। तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।